नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक और नई सरकारी भर्ती की इंफॉर्मेशन के बारे में। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल तथा फीमेल दोनों दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपका सपना है सरकारी नौकरी करने का और यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। दोस्तों यदि आप दसवीं पास हैं या बारहवीं पास हैं या ग्रेजुएट हैं या आपके पास और भी कोई क्वालिफिकेशन है दोस्तों, तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे और इसमें सैलरी भी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना भी शुरू हो चुका है। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस भर्ती से रिलेटेड इंफॉर्मेशन के बारे में। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे। जैसे बता दोस्तों आज हम बात करेंगे एक और नई सरकारी भर्ती की इंफॉर्मेशन के बारे में। इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल तथा फीमेल दोनों दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से आपको सैलरी दी जाएगी। बेसिकली आपको लेवल एक से लेके लेवल चौदह तक की सैलरी दी जाएगी पोस्ट वाइज। जहाँ तक दोस्तों इस भर्ती में आयु सीमा की बात है, एज लिमिट की बात है, तो दोस्तों यदि आपकी एज बत्तीस साल तक भी है या पैंतीस साल तक भी है या चालीस साल तक भी है या पचास साल तक भी आपकी एज है दोस्तों, तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इस भर्ती में आपका रिटन टेस्ट तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा पोस्ट वाइज अकॉर्डिंगली। दोस्तों जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। डेट्स की बात करें तो इस भर्ती के लिए दोस्तों ऑलरेडी अप्लाई होना शुरू हो चुका दोस्तों और इसकी लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है सोलह मई दो हज़ार तेईस। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि इस भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती हो रही है।
तो दोस्तों इसमें भर्ती हो रही है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, लोअर डिवीज़न क्लर्क की, अपर डिवीज़न क्लर्क की, पर्सनल असिस्टेंट की, लाइब्रेरी अटेंडेंट की, लेबोरेटरी अटेंडेंट की, लेबोरेटरी असिस्टेंट की, जूनियर इंजीनियर सिविल तथा इलेक्ट्रिकल की, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट की, प्रोफेशनल असिस्टेंट की तथा अदर वेरियस पोस्ट की। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों जो कैंडिडेट दसवीं पास हैं या बारहवीं पास हैं वो अप्लाई कर पाएंगे एमटीएस की पोस्ट के लिए, और जो कैंडिडेट ट्वेल्थ साइंस पास हैं वो अप्लाई कर सकते हैं लेबोरेटरी अटेंडेंट की पोस्ट के लिए। जो कैंडिडेट ग्रेजुएट है दोस्तों वो अप्लाई कर पाएंगे एलडीसी की पोस्ट के लिए तथा यूडीसी की पोस्ट के लिए। जिन कैंडिडेट ने दसवीं पास कर रखा है या बारहवीं पास कर रखा है और उनके पास सर्टिफिकेट है दोस्तों या डिप्लोमा है, या जिन कैंडिडेट ने दोस्तों बैचलर डिग्री कर रखी है या मास्टर डिग्री कर रखी है दोस्तों रेलेवेंट डिसिप्लिन में, तो वे अदर पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर पाएंगे। आपको दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ, इसका लिंक मैंने दे रखा है। चलिए अब बात करेंगे पहले फ़ीस के बारे में। तो इसमें पोस्ट वाइज तथा कैटेगरीज वाइज फ़ीस है दो सौ पच्चीस रुपये से लेके दो हज़ार रुपये तक, क्योंकि इसमें जो सीनियर लेवल की पोस्टें हैं उनके लिए फ़ीस ज़्यादा है दोस्तों, ठीक है। और चलिए अब बात करेंगे इस भर्ती के लोकेशन के बारे में। तो आपको बता दूं ये भर्ती है दोस्तों विश्व भारती सेंट्रल यूनिवर्सिटी की, और ये दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है दोस्तों, और इसका लोकेशन है वेस्ट बंगाल। तो गाइज़ ये था आज की भर्ती का सौ डिटेल। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आपका कोई भी डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों। Thank you so much.